हेलो स्टूडेंट्स, पिछले वीडियो के अंदर अपन ने रूट के रीजन्स के बारे में पढ़ा था, जिसके अंदर अपन ने root cap, elongation region, maturation region और इसके अलावा अपन ने कंसेप्ट ऑफ स्टेम सेल्स के बारे में पढ़ा था। आज के इस वीडियो के अंदर अपन Root Apical Meristem के बारे में पढ़ेंगे, यानी कि मूल शीर्ष विभज्योतक के बारे में पढ़ेंगे। तो अपन शुरुआत करते हैं, मूल शीर्ष विभज्योतक होता क्या है। तो विभज्योतक या मेरिस्टेम का मतलब तो अपने पिछले वीडियो के अंदर पढ़ लिया कि ऐसी सेल्स जिनके अंदर डिवीजन कंटिन्यूसली होता रहता है, इन सेल्स को अपन विभज्योतकी सेल्स कहते हैं। अगर ये सेल्स रूट के शीर्ष या एपिकल पार्ट में पाई जाती हैं तो इसको कंबाइंड रूप से अपन Root Apical Meristem या इसको शॉर्ट फॉर्म में आर ए एम बोलते हैं। तो Root Apical Meristem का जो विभेदन या डिफरेंटिएशन है वो कहाँ से शुरू होता है, तो जो प्राइमरी रूट होती है उनके अंदर एपिकल मेरिस्टेम का जो डिफरेंटिएशन है या विभेदन है वो एम्ब्रियोनिक रेडिकल में प्रारंभ हो जाते हैं, यानी कि भ्रूणीय मूलांकुर से ही इनके अंदर प्रारंभ हो जाता है। और जो ये सेल्स होती हैं इनका जो साइटोप्लाज्म होता है वो डेंस होता है और इनके अंदर न्यूक्लियस है जो स्पष्ट होता है। इनकी सेल्स के अंदर सक्रिय विभाजन पाए जाते हैं और जिसके कारण है जो, जो मैच्योर रूट होती है उसके अंदर विभिन्न टाइप्स के टिश्यूज का फॉर्मेशन या डेवलपमेंट होता है। Root Apical Meristem है जो सिंपल होता है और छोटा होता है। अब नेक्स्ट पढ़ते हैं अपन Root Apical Meristem के थ्योरीज या इनके सिद्धांत के बारे में पढ़ते हैं। तो अलग-अलग साइंटिस्टों के द्वारा मूल शीर्ष संगठन के अलग-अलग सिद्धांत दिए गए। इनमें से जो फर्स्ट जो थ्योरी है वो शीर्ष कोशिका सिद्धांत या एपिकल सेल थ्योरी है। इस थ्योरी के जो प्रतिपादक हैं वो नागेली हैं और ये थ्योरी ये कहती है कि जो मूल शीर्ष का या एपिकल सेल्स का जो Root Apical Cells का जो फॉर्मेशन है वो एक एकल चतुष्क फलक शीर्ष स्थित कोशिका से होता है। और जो ये सेल्स होती हैं उसकी ऊपर वाले तीनों सरफेस के डिवीजन से रूट, रूट के विभिन्न टिश्यूज का फॉर्मेशन होता है, जबकि जो नीचे वाली जो सरफेस होती है उसके अंदर विभाजन से रूट कैप का फॉर्मेशन होता है। लेकिन इस प्रकार की जो चतुष्फलकीय या टेट्रागोनल सेल्स होती हैं वो टेरिडोफाइट्स के अंदर ही पाई जाती हैं। इस प्रकार की सेल्स हैं जो आउटबीज प्लांट्स के अंदर नहीं होती हैं, तो अतः ये सिद्धांत है जो एंजियोस्पर्मिक प्लांट्स के ऊपर लागू नहीं होता है।
सेकंड जो थ्योरी है, जिसको उत्तकजनवाद या हिस्टोजन थ्योरी कहते हैं, इस थ्योरी के जो प्रतिपादक हैं, जिनका नाम है हैंस्टीन, और ये जो थ्योरी है 1868 में दी गई है। और हैंस्टीन के अकॉर्डिंग जो मूल शीर्ष होती हैं, मूल शीर्ष पर जो पाई जाने वाली मेरिस्टोम, मेरिस्टेम या विभज्योतक होती है, उसके अंदर तीन हिस्टोजन लेयर्स होती हैं। सबसे आउटर जो लेयर होती है उसको बोलते हैं डर्मेटोजन या त्वचाजन, और इससे ये है जो एपिडर्मिस का फॉर्मेशन करती हैं। जो त्वचाजन या डर्मेटोजन होती है, इसके अंदर की तरफ पाई जाने वाली लेयर को वल्कुटजन या पेरिब्लेम कहते हैं, और ये कॉर्टेक्स का फॉर्मेशन करती हैं। और सबसे अंदर की तरफ पाई जाने वाली जो लेयर होती है हिस्टोजन लेयर, उसको रमजन या प्लीरोम कहते हैं, और इससे वैस्कुलर, वैस्कुलर सिलेंडर का फॉर्मेशन होता है। आपके सामने ये मूल शीर्ष दे रखी है और उसके अंदर पाए जाने वाले जो तीन हिस्टोजन लेयर्स है, आउटर डर्मेटोजन, इसके अंदर की तरफ पेरिब्लेम और सबसे अंदर की तरफ है जो प्लीरोम है। फिर हैबरलैंड ने भी है जो 1914 में मूल शीर्ष के अंदर तीन प्रकार के विभज्योतक के क्षेत्र बताए। जो हैंस्टीन ने त्वचाजन, हैंस्टीन के द्वारा बताए गए त्वचाजन को उन्होंने अधित्वक या प्रोटोडर्म नाम दिया, वल्कुटजन को इन्होंने ग्राउंड मेरिस्टेम या वर्ण विभज्योतक नाम दिया, और जो रमजन क्षेत्र था उसको प्रोकैम्बियम या प्राकेदा नाम दिया। तो इस तरह से हैबरलैंड के द्वारा बताई गई जो मेरिस्टेमेटिक रीजन थी उनको उत्तकजनवाद की पुनरावर्ती कहा गया। थर्ड जो थ्योरी है जिसको बोलते हैं कॉर्पर कोपे सिद्धांत, और इस सिद्धांत के जो प्रतिपादक हैं या थ्योरी के प्रतिपादक हैं वो स्यूप हैं, और ये सिद्धांत 1917 में दिया गया। अब इस सिद्धांत के अनुसार होता क्या है, तो इस सिद्धांत के अनुसार जो एपिकल Root एपिकल होती हैं उसकी सेल्स के अंदर जो विभाजन है जो दो प्लेन्स या दो तलों में होता है, और जो सेल्स बनती है उन प्रत्येक सेल्स के प्रत्येक सेल्स के अंदर जो अनुप्रस्थ विभाजन से दो सेल्स बनती है, और इन दोनों सेल्स में से एक सेल्स के अंदर अनुदैर्ध्य विभाजन होता है, और जिसके फलस्वरूप है जो इस प्रकार के डिवीजन को अपन टी डिवीजन कहते हैं, यानी कि दो सेल्स बनी, दो सेल्स में से एक सेल्स के अंदर डिवीजन होगा, तो इस तरह से टी स्ट्रक्चर लाइक संरचना बनती है। ऐसे विभाजन से मूल शीर्ष को दो क्षेत्रों में विभाजित किया जाता है। जो आउटर मूल का मूल का आउटर रीजन होता है उसके अंदर विभाजन है जो सीधे टी रूप के अंदर होते हैं, ये वाला इधर ये वाले, ठीक है। और जो आंतरिक क्षेत्रों में विभाजन होते हैं वो उल्टे टी रूप के होते हैं, ये इनर साइड है जो ये उल्टे टी रूप के अंदर है। तो जो उल्टे टी विभाजन वाले क्षेत्र को स्यूप ने जो कॉर्पर नाम दिया, और जो सीधे टी विभाजन वाले क्षेत्र को उन्होंने कोपे नाम दिया।
नेक्स्ट जो थ्योरीज है जिसका नाम है शांत केंद्र सिद्धांत या निष्क्रिय केंद्र सिद्धांत, जिसको इंग्लिश में बोलते हैं कंसेप्ट ऑफ क्यूसेंट सेंटर। और इस थ्योरी के जो प्रतिपादक हैं वो थॉम्सन और क्लाउस थे। तो इनके अनुसार जो इन्होंने जो इस तरह की जो रीजन या सेंटर का जो डिस्कवरी है जो जिया मेज के प्लांट के अंदर किया था, तो इस सिद्धांत के अनुसार जो जिया मेज के मूल शीर्षों के मूल शीर्षों पर मूल गोप और सक्रिय मेरिस्टेम के बीच एक प्यालेनुमा क्षेत्र पाया जाता है जिसे शांत केंद्र या निष्क्रिय केंद्र कहते हैं। तो ये रूट कैप है और ये सक्रिय मेरिस्टेम, इन दोनों के बीच में एक कप शेप्ड जो रीजन होता है जिसको बोलते हैं क्विसेंट रीजन सेंटर। तो जो इस सेंटर की जो सेल्स होती हैं वो विभाजित नहीं होती हैं और यह जो रीजन होता है विभज्योत की सेल्स के लिए भंडार गृह के रूप में कार्य करता है और ये सक्रिय प्रारंभिक कोशिकाओं का जो स्थायी स्रोत होता है, यानी कि इसके अंदर सेल्स है जो डिवाइडेड नहीं रहती हैं, शांत रूप से पड़ी रहती है, इसलिए इसको नाम दिया गया निष्क्रिय केंद्र से या फिर शांत केंद्र इसको नाम दिया गया। अब नेक्स्ट अपन शुरू करते हैं रूट की प्राथमिक संरचना या प्राइमरी स्ट्रक्चर ऑफ रूट। तो जो रूट की प्राइमरी रूट है या प्राथमिक रूट है या उसकी आंतरिक संरचना के अंदर अपन देखते हैं तो उसके अंदर तीन ऊतक तंत्र या तीन टिश्यू सिस्टम दिखाई देते हैं, एपिडर्मिस या एपिब्लेमा, कॉर्टेक्स और वैस्कुलर सिस्टम। ये तीन सिस्टम दिखाई देते हैं और इन तीनों सिस्टम को अपन डिटेल से पढ़ते हैं। सबसे पहले अपन एपिडर्मिस या बाह्य त्वचा के बारे में पढ़ते हैं। तो एपिडर्मिस को मूल्य त्वचा या एपिब्लेमा, रोमधारक या पिलिफेरस लेयर या राइजोडर्मिस के नाम से भी जाना जाता है। इस लेयर की जो सेल्स होती है वो थिन वाल्ड यानी कि पतली भित्ति युक्त होती है और टाइटली है जो अरेंज रहती हैं। इस लेयर के अंदर स्टोमेटा और क्यूटिन लेयर है जो एब्सेंट होती है, लेकिन जो पेरेनियल हर्ब होती हैं या जो बहुवर्षीय शाकीय पौधे होते हैं उनके अंदर क्यूटिन प्रेजेंट होती है और प्रोटेक्टिव लेयर के रूप में जो वर्क करती है या सुरक्षात्मक परत के रूप में ये कार्य करती हैं। सामान्यतः जो एपिडर्मिस होती है वो यूनिसेरिएट यानी कि एक पंक्तिक होती है, लेकिन जो ऑर्किड्स या एपिफाइट्स प्लांट्स होते हैं या अधिपादपीय पादप अधिपादपों में जो एपिडर्मिस है जो मल्टीसीरिएट या बहुपंक्तिक होती है, और जो ऑर्किड्स प्लांट्स के अंदर जो बहुपंक्तिक जो एपिडर्मिस होती है उनको अपन वेलामेन लेयर कहते हैं। और जो ये वेलामेन लेयर होती है इसकी जो सेल्स होती है हाइग्रोस्कोपिक नेचर की होती है, इनकी आर्द्रताग्राही होती है और इनका फंक्शन ये होता है कि ये जो एटमॉस्फेयर या वातावरण से वाटर का अवशोषण करती हैं।
अब जो एक राइजोफोरा प्लांट होता है जो कीचड़ के अंदर उगता है तो इन, इनके अंदर है जो जड़ें धनात्मक प्रकाशनवर्ती होती है, यानी कि इनकी कुछ जड़ें जो जमीन से बाहर ऊपर की ओर वृद्धि करती हैं और इन जड़ों को न्यूमेटोफोर्स या शोषण मूल कहते हैं। और इनकी एपिडर्मिस पर पाए जाने वाले छिद्र को वातरंध्र या लेंटिकल्स कहते हैं, जो रेस्पायरेशन में हेल्प करते हैं। इसके अलावा एपिडर्मिस पर असंख्य यूनिसेलुलर रूट हेयर प्रेजेंट होते हैं या मूल रोम पाए जाते हैं और इनका वर्क होता है जल तथा खनिज तत्वों का अवशोषण करना। ये जो मूल रोम का जो डेवलपमेंट होता है वो रूट हेयर जोन में रूट हेयर जोन या मूल रोम क्षेत्र में होता है। अब जो एपिडर्मिस होती है उसके ऊपर मूल रोम या रूट हेयर का डेवलपमेंट कैसे होता है, तो जो एपिडर्मिस की जो सेल्स होती हैं जिनसे मूल रोम विकसित होते हैं उन सेल्स को ट्राइकोब्लास्ट कहते हैं। अब ट्राइकोब्लास्ट से रूट हेयर का फॉर्मेशन कैसे होता है, तो जो एपिडर्मिल या बाह्य त्वचा की जो सेल्स होती हैं उनमें से कुछ सेल्स है जो आकार में छोटी होती हैं और इन सेल्स को ट्राइकोब्लास्ट कहते हैं। अब ट्राइकोब्लास्ट के अंदर होता क्या है, तो ट्राइकोब्लास्ट के अंदर है जो मूल रोम एक सूक्ष्म पेपिला के रूप में विकसित होता है, यानी कि ये जो छो, छोटी सेल्स होती हैं इनके अंदर एक छोटा सा उभार बनता है इस तरह का, जिसको बोलते हैं अपन पेपिला। अब इस पेपिला के अंदर है जो साइटोप्लाज्म है और न्यूक्लियस है जो आकर एकत्रित हो जाते हैं। फिर ये जो मूल रोम होता है या पेपिला में जो मूल रोम होता है धीरे धीरे वृद्धि करता है और वृद्धि करने के साथ साथ ही जो साइटोप्लाज्म है वो कोशिका भित्ति के साथ एक पतली परत के रूप में जो फैल जाता है। फिर इसकी सेल्स के अंदर एक बड़ी वैक्यूल्स बन जाती हैं और इस तरह से जो रूट हेयर का फॉर्मेशन होता है। और जो रूट हेयर होता है उसकी सरफेस पर एक पैक्टिनी लेयर होती है जो म्यूसिलेजिनस नेचर की होती है, श्लेष्मी प्रकृति की होती है। तो इसमें आपको शो करना है या ये एग्जाम में पूछ भी सकते हैं कि रूट हेयर का फॉर्मेशन कैसे होता है या ट्राइकोब्लास्ट क्या होती है। तो ट्राइकोब्लास्ट के बारे में आपको बताना है कि एपिडर्मिस के अंदर पाई जाने वाली जो दूसरी तुलना, दूसरी सेल्स की तुलना में छोटी सेल्स होती हैं और जिनसे रूट हेयर का डेवलपमेंट होता है उनको ट्राइकोब्लास्ट कहते हैं। और ट्राइकोब्लास्ट से ही किसका फॉर्मेशन होता है, रूट हेयर या मूल रोम का विकास होता है। इसके अलावा आपको वेलामेन लेयर्स के बारे में ध्यान रखना है। वेलामेन लेयर क्या होती है, तो जो ऑर्किड प्लांट्स होते हैं उनकी जो एपिडर्मिस होती है वो मल्टी सेरिएट या बहुपंक्तिक होती है और जो वेलामेन लेयर की जो सेल्स होती हैं वो आर्द्रताग्राही होती है, यानी कि हाइग्रोस्कोपिक नेचर की होती है और एटमॉस्फेयर से वाटर का एब्जॉर्प्शन करने का फंक्शन करती हैं। तो ये दो चीजें आपको ट्राइकोब्लास्ट और वेलामेन लेयर्स के बारे में, और इसके अलावा तीसरी एक और बात है न्यूमेटोफोर, जो रूट या श्वसनी जो रूट्स होती है उनके बारे में भी ध्यान रखना है। तो श्वसनी रूट्स या न्यूमेटोफोर रूट्स किसके अंदर पाई जाती है? राइजोफोरा के अंदर पाई जाती है। और क्या फंक्शन करती है? श्वसन या रेस्पायरेशन में हेल्प करती है। और इन श्वसनी मूलों के ऊपर बाह्य त्वचा के ऊपर पाए जाने वाले छिद्र को क्या बोलते हैं? वातरंध्र या लेंटिकल्स बोलते हैं। तो इन तीन चीजों के बारे में आपको ध्यान रखना, ये एक नंबर के सवाल में पूछ सकते हैं। नेक्स्ट वीडियो के अंदर अपन जो रूट की इंटरनल स्ट्रक्चर के अंदर कॉर्टेक्स और टिश्यू सिस्टम यानी कि वैस्कुलर टिश्यू सिस्टम के बारे में पढ़ेंगे।